इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप WordPress में Digital Marketplace Website कैसे डिज़ाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको WordPress को डाउनलोड करना होगा। अभी हम जो वेबसाइट डिज़ाइन करने वाले हैं वो हमारे लोकल होस्ट पे करने वाले हैं। जब हमारी वेबसाइट रेडी हो जाएगी फिर उसके बाद हम इसको लाइव करेंगे। तो WordPress हमारा डाउनलोड हो चुका है, हम इसको अब इंस्टॉल करते हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए आपको इस फाइल को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको सी ड्राइव में जाना है, फिर उसके बाद आपके वो जैम फोल्डर को ओपन करना है, फिर आपको एस टी डॉक्स में जाना है और यहाँ पे आपको जिप फाइल को पेस्ट करना है। नेक्स्ट आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा, तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट फाइल कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये आ चुका है। तो फर्स्ट मैं इसका नेम चेंज कर देता हूँ, इसको मैं WordPress कर देता हूँ, WordPress। नेक्स्ट आपको इस फोल्डर को ओपन करना है, इसमें जितना भी फाइल्स है उन सबको आपको यहाँ से कट करके यहाँ पे पेस्ट करना है और इस फोल्डर को आपको डिलीट करना है। तो ये आपका मेन फोल्डर हो गया और इसके अंदर आपकी जो जितनी भी WordPress की फाइल है वो यहाँ पे आ गई है। तो WordPress इंस्टॉल करने के लिए आपको अपने सिस्टम में XAMPP को इंस्टॉल करना होगा, तभी आप WordPress को इंस्टॉल कर सकते हैं। फर्स्ट आपको यहाँ पे अपाची को स्टार्ट करना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे MySQL को भी यहाँ से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे ये स्टार्ट हो चुका है। नेक्स्ट आपको आपके ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे आपको लोकल होस्ट लिखना है, लोकल होस्ट। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे स्लैश लिख के आपका जो फोल्डर का नाम है WordPress, उसको आपको यहाँ पे लिख के एंटर करना है। तो यहाँ पे WordPress का इंस्टॉलेशन आ चुका है। नेक्स्ट इसके बाद आपको यहाँ पे let's go पे क्लिक करना है। फर्स्ट आपको यहाँ पे डाटाबेस का नेम ऐड करना होगा, तो उसके लिए आपको पी एच पी माई एडमिन में जाना है। तो फिर से हम यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट और स्लैश के बाद हम लिखेंगे यहाँ पे P H P my admin. Next आपको यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे फर्स्ट आपको डाटाबेस का नेम सेट करना होगा, तो यहाँ पे हम सेट कर देते हैं मार और इसको हम क्रिएट कर देते हैं। तो ये हमारा डाटाबेस क्रिएट हो चुका है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंस्टॉलेशन के पेज पे आना है। फर्स्ट आपको यहाँ पे लिखना होगा मार, यानी कि हमारा जो डाटाबेस का नेम है वो आएगा। यूज़र नेम में आपको यहाँ पे लिखना है रूट, पासवर्ड आपको यहाँ पे ब्लैंक रखना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लोकल होस्ट लिखना है। टेबल प्रीफिक्स में आपको जैसे वैसा ही रहने देना है, आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो प्रीफिक्स को। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे रन द इंस्टॉलेशन पे क्लिक करना है।
फर्स्ट यहाँ पे आपको टाइटल सेट करना होगा, तो यहाँ पे हम कर देते हैं marketplace. नेक्स्ट आपको यहाँ पे एडमिन यूज़र नेम सेट करना होगा, तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ एडमिन। नेक्स्ट आपको यहाँ पे पासवर्ड सेट करना है, तो हम अभी वन टू थ्री फोर ही सेट कर देते हैं और यहाँ पे confirm use of weak password इसको अनेबल कर देते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ईमेल सेट करना होगा, तो यहाँ पे मैं इन्फो एट द रेट यहाँ पे मेल सेट कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंस्टॉल WordPress पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, हम लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा आएगा एडमिन और password one two three four five six. Next हमको अभी थीम को इंस्टॉल करना होगा, तो हम इसमें वुडमार्ट का जो थीम है इसको हम इंस्टॉल करने वाले हैं। अगर आपको थीम इंस्टॉल करना है तो आप अपीयरेंस में थीम्स वाले ऑप्शन में यहाँ पे ऐड न्यू थीम में जाके भी कर सकते हो, अपलोड थीम में जाके। लेकिन हम लोकल होस्ट पे कर रहे हैं, इसलिए मैं इसको अब मैन्युअली करके दिखा देता हूँ फाइल में जाके, क्योंकि आप यहाँ से करोगे तो वह यहाँ पे आपको फाइल अपलोड का लिमिट आ जाएगा, एरर आ जाएगा। तो हम इसको मैन्युअली करने वाले हैं। तो इसके लिए हम वुडमार्ट के थीम में जाएंगे और इस थीम को कॉपी करके हमारे एस टी डॉक्स में आएंगे, जहाँ पे हमारे WordPress का फोल्डर है, उसको ओपन करेंगे। नेक्स्ट आपको डब्ल्यू पी कंटेंट में आना है, फिर थीम्स में आना है और यहाँ पे आपको इसको पेस्ट करना है। तो इसको मैं यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये थीम एक्सट्रैक्ट हो चुका है। नेक्स्ट हम इसको एक्टिवेट कर देते हैं। तो मैं फिर से यहाँ पे थीम्स अपीयरेंस में थीम्स में आऊँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वुडमार्ट हमको शो हो रहा है, तो इसको मैं एक्टिवेट कर देता हूँ। और अगर आपको इसका सेटअप करना है तो सेटअप कर सकते हो, या आप इसको स्किप भी कर सकते हो। तो अभी हम इसको स्किप कर देते हैं। मैं आपको इसको चेक करके भी दिखा देता हूँ। लोकल होस्ट WordPress, तो ये हमारा थीम यहाँ पे आ चुका है। नेक्स्ट आपको इसके प्लगइन्स को इंस्टॉल करना होगा। ये जितने भी प्लगइन्स रिक्वायरमेंट है वो सबको आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो हमारे पास ऑलरेडी कुछ प्लगइन्स है जिनको हम इंस्टॉल करने वाले हैं।
तो ये जितने भी प्लगइन्स हैं इनको मैं यहाँ से कॉपी कर देता हूँ और फिर से यहाँ पे WordPress के फोल्डर में आके थीम फोल्डर में जाके यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको इसको यहाँ से एक्सट्रैक्ट करना है। ओके, तो ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है। फिर से हम यहाँ पे प्लगइन्स में जाएंगे। नेक्स्ट आपको इस वाले ऑप्शन में जाना है, प्लगइन्स में, इंस्टॉल प्लगइन्स में। ओके, तो ये यहाँ पे इस तरह से आ चुका है। हम हमको इसको बाहर निकालना पड़ेगा। ओके, तो मैं इसको एक बार डिलीट कर देता हूँ फाइल को, इस फाइल को भी डिलीट कर देता हूँ और इसको भी डिलीट कर देता हूँ। हमको इसको एक्सट्रैक्ट here करना होगा। ओके, तब जाके यहाँ पे शो हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे आ चुका है। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। तो ये हमारे जो स्लाइडर है और जो भी प्लगइन्स है वो यहाँ पे आ चुके हैं। नेक्स्ट आपको इसको एक्टिवेट करना होगा। तो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ से एक्टिवेट कर देता हूँ। फिर से हम यहाँ पे डैशबोर्ड में जाएंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एलिमेंटर प्लगइन को इंस्टॉल करना होगा। तो उसके लिए आपको अपने सिस्टम में इंटरनेट कनेक्शन को ऑन करना है। नेक्स्ट आपको इसमें वू कॉमर्स प्लगइन को इंस्टॉल करना होगा और आपको इसमें एलिमेंटर प्लगइन को भी इंस्टॉल करना होगा अगर आप पेज को एडिट करना चाहते हो तो उसके लिए आप एलिमेंटर प्लगइन का यूज़ कर सकते हो। और इसमें आपको डब्ल्यू पी बेकरी भी पेज बिल्डर मिल जाता है। अगर आप एलिमेंटर का यूज़ नहीं करना चाहते हो तो उसका यूज़ करके भी आप पेजेस को एडिट कर सकते हो। तो फर्स्ट हम वू कॉमर्स प्लगइन को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे वुडमार्ट में प्लगइन्स वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ से भी आप इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर आप प्लगइन वाले ऑप्शन में जाके भी ऐड न्यू प्लगइन में जाके यहाँ पे आप वू कॉमर्स सर्च करके भी वू कॉमर्स को इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे वू कॉमर्स को इंस्टॉल करना होगा। तो इस बटन पे आप पे क्लिक करना है। तो ये इंस्टॉलेशन अभी यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। जब इंस्टॉल हो जाएगा फिर उसके बाद आपको इसको एक्टिवेट करना होगा। तो इंस्टॉल हो चुका है। नेक्स्ट आपको इसको एक्टिवेट करना है।
तो ये एक्टिव हो चुका है। नेक्स्ट आपको डैशबोर्ड में जाना है। डैशबोर्ड में जाने के बाद पेज आपका रिफ्रेश हो जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे ई कॉमर्स का ऑप्शन आ जाएगा। आप देख सकते हो ई कॉमर्स का ऑप्शन आ चुका है। हम यहाँ पे ई कॉमर्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसका जो सेटअप है उसका पेज ओपन हो जाएगा। तो नेक्स्ट आपको यहाँ पे सेटअप माई स्टोर पे क्लिक करना है। ओके, नेक्स्ट आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। यहाँ पे आपको स्टोर का नेम सेट करना है। तो ऑलरेडी हमने marketplace सेट किया है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंडस्ट्री में यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे अदर को, फिर उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो इस वाले ऑप्शन को हम यहाँ से अनटिक करने वाले हैं, अभी हमको ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आपको इसको कंटिन्यू करना है। ओके, तो ये सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट आपको एलिमेंटर प्लगइन को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे हम इंस्टॉल प्लगइन वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे हम ऐड न्यू वाले ऑप्शन में जाएंगे। तो इसको हम इंस्टॉल करने वाले हैं। तो ये हमारा प्लगइन एक्टिवेट हो चुका है। नेक्स्ट हम इसमें हमारे थीम में हम जो प्री बिल्ड थीम आते हैं, जो टेम्पलेट्स आते हैं, उनको हम इंपोर्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे वुडमार्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे प्री बिल्ड वेबसाइट पे क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पे बता रहा है कि हम एक ही प्लगइन यूज़ कर सकते हैं, या या एक तो हम डब्ल्यू पी बेकरी को यूज़ कर सकते हैं या फिर हम एलिमेंटर को यूज़ कर सकते हैं। तो हम डब्ल्यू पी बेकरी इस प्लगइन को डीएक्टिवेट कर देते हैं। हम एक साथ दो प्लगइन को यूज़ नहीं कर सकते। तो इसके लिए हम यहाँ पे प्लगइन्स वाले ऑप्शन में इंस्टॉल प्लगइन्स में जाएंगे।
और यहाँ से हम डब्ल्यू पी बेकरी इसको डीएक्टिवेट कर देते हैं। और एलिमेंटर में आपको फ्री और प्रो दो वर्जन मिल जाते हैं। अभी हम फ्री वाला वर्जन यूज़ कर रहे हैं। अगर आप प्रो इसमें इंस्टॉल कर लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। ओके, तो डब्ल्यू पी बेकरी हमारा अनइंस्टॉल हो चुका है। नेक्स्ट हम फिर से वुडमार्ट वाले ऑप्शन में जाते हैं, प्री बिल्ड वेबसाइट में। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल थीम्स मिल जाते हैं जिनको आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। इंपोर्ट करने से क्या होगा, आपका ये जो वेबसाइट है इसमें डेमो डाटा आ जाएगा, तो आपको खुद से डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, और यहाँ से आप लाइव व्यू भी चेक कर सकते हो। जैसे हमको इसका अगर लाइव व्यू देखना है तो ये इस तरह से आपको इसका डिज़ाइन मिल जाएगा। ओके, यहाँ पे मुझे डिजिटल प्रोडक्ट के लिए चाहिए तो मैं एक बार देख लेता हूँ यहाँ पे कौन सा थीम हमारे लिए बेस्ट रहेगा। तो अभी हम इसमें ये जो बेसिक वाला हमने जो देखा था उसी को हम यहाँ पे इंपोर्ट करने वाले हैं। ये वाला इसी को हम इंपोर्ट करने वाले हैं। तो इंपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पे इंपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पे ये इंपोर्ट हो रहा है। तो जब तक ये इंपोर्ट हो रहा है तब तक मैं इस वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमको एक एरर आ चुका है कि the import could not be complete due to low time out limit on the server. Okay, तो आपको क्या करना होगा, आ, आपको जो टाइम आउट है उसको इंक्रीज़ करना होगा। तो इंक्रीज़ करने के लिए आपको क्या करना है, जैम को ओपन करना है और यहाँ पे आपको कॉन्फ़िग में P H P dot I N I इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फाइंड करना है मैक्स एग्जीक्यूशन टाइम। तो यहाँ पे ये 120 है, इसको आपको इंक्रीज़ करना है। तो यहाँ पे हम ओके 2000 सेट कर देते हैं। एक बार हम फिर से सर्च करते हैं कि और कोई तो ऑप्शन नहीं है। ओके, तो ओनली आपको इस ऑप्शन को इंक्रीज़ करना है, इस टाइम को इंक्रीज़ करना है। एक बार फिर से आपको अपने सर्वर को रिस्टार्ट करना होगा। तो यहाँ पे मैं स्टॉप कर देता हूँ और फिर से इसको स्टार्ट कर देता हूँ। मैं फिर से एक बार इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ और फिर से मैं यहाँ पे बेसिक को इंपोर्ट कर देता हूँ। तो आपको वेट करना होगा फिर से, और इसके बाद हम मैं आपको दिखाऊंगा कि ये अप्लाई हो होता है या नहीं होता है। तो थीम हमारा इंपोर्ट हो चुका है, यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे content has been successfully imported message हमको यहाँ पे शो हो रहा है। मैं आपको यहाँ पे होम पेज भी चेक करके दिखा देता हूँ, इसको मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ।
तो आप देख सकते हैं हमारा जो डेमो कंटेंट था वो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको एडिट कैसे करना है। जैसे आपको अगर इस होम पेज को एडिट करना है, जैसे आपको इमेजेस चेंज करने हैं, अगर किसी सेक्शन को आपको डिलीट करना है तो वो आप किस तरह से कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको एडिट विथ एलिमेंटर का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। नेविगेशन हम बाद में चेंज करेंगे, जो भी नेविगेशन पे हमको मेन्यू ऐड करना है वो बाद में हम सेटअप करने वाले हैं। फर्स्ट हम यहाँ पे इस इमेज और टेक्स्ट को चेंज करने वाले हैं। तो फर्स्ट मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ यहाँ पे हम कंटेंट में जाएंगे। जैसे यहाँ पे मुझे इस वाले टेक्स्ट को चेंज करना है तो यहाँ पे मैं कुछ भी लिख दूँगा। जैसे यहाँ पे मुझे लिखना है कि P H P source code. आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो। ये जिसमें आपको दिखा रहा हूँ कि आप इसको कैसे एडिट कर सकते हो। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आ चुका है, हमने जो लिखा है। यहाँ पे सोफा की जगह यहाँ पे मैं लिखूँगा पी एच पी। यहाँ पे अपडेट हो चुका है। जैसे अगर आपको इस इमेज को चेंज करना है तो आपको बैकग्राउंड वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आप इमेज को चेंज कर सकते हो। तो इस तरह तरह का आपको फर्स्ट इमेज बनाना पड़ेगा। जैसे इमेज है और इसके बैकग्राउंड में भी कलर है, मतलब इस बैकग्राउंड कलर के ऊपर ही इमेज को सेट किया है। अगर आप डायरेक्ट कोई इमेज ऐड करोगे तो इस तरह का डिज़ाइन नहीं आएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फ़ोटोशॉप का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं फ़ोटोशॉप को ओपन कर लेता हूँ। फर्स्ट हम देखते हैं कि इमेज की साइज़ कितनी है। तो मैं फिर से यहाँ पे मेन वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट करके देख लेता हूँ कि इसकी जो साइज़ है इमेज की वो कितनी है। ओके, तो इसकी जो ओरिजिनल साइज़ है वो eight double zero into five two five है, फाइव ट्वेंटी फाइव है। तो हमको इस तरह का इमेज पहले बनाना पड़ेगा। आप देख सकते हो इसकी जो ओरिजिनल साइज़ है वो इस तरह से और रेंडर साइज़ इस तरह से। ओके, तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, इसी इमेज को हम सेव कर लेंगे।
डेस्कटॉप पे और हम इस इमेज को हम फ़ोटोशॉप में ओपन करने वाले हैं। इसकी हम साइज़ देख लेते हैं। इमेज साइज़ में आप देख सकते हो यहाँ पे, तो आप देख सकते हो इस इमेज की जो विड्थ है वो 800 है और इसकी जो हाइट है वो 525 है। तो फर्स्ट मैं क्या करूँगा, इस इमेज को यहाँ से रिमूव कर दूँगा। तो मैं इसी कलर को यहाँ पे सेट करने वाला हूँ। ओके, तो ये यहाँ से इमेज हट चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, इस पीएचपी वाली इमेज को यहाँ पे प्लेस प्लेस करने वाला हूँ। तो ये जो बैकग्राउंड आ रहा है यहाँ पे पीएचपी का, इसको मैं रिमूव करने वाला हूँ। ओके, तो ये यहाँ से रिमूव हो चुका है। मैं यहाँ से भी इसको हटा देता हूँ। अगर आपको फ़ोटोशॉप यूज़ करना आता है तो आप कोई भी इमेज को चेंज यहाँ से इजी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ से सेट कर देता हूँ और मैं इसको सेव कर देता हूँ। इसको मैं सेव कर देता हूँ जेपीजी में। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इमेज हमारी सेव हो चुकी है। मैं फिर से यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ पे चूज इमेज में, यहाँ पे मैं अपलोड में जाऊँगा और हमने जो इमेज को अपडेट किया है उसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर दूँगा। वो यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर दूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इमेज है वो यहाँ पे अपडेट हो चुकी है। नेक्स्ट आपको इसको अपडेट पे क्लिक करना है। तो अपडेट करने के बाद ये जो इमेज हमने जो इमेज यहाँ पे अपलोड की है वो हमारे वेबसाइट में सेव हो जाएगी। मैं आपको यहाँ पे फ्रंट पे भी दिखा देता हूँ रिफ्रेश करके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इमेज हमने अपलोड की थी वो यहाँ पे शो हो रही है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे जितने भी डमी कंटेंट है उसको आपको चेंज करना होगा। जैसे कि यहाँ से आपको इस टेबल की इमेज को चेंज करना है, टेक्स्ट चेंज करना है। अगर आपको यहाँ पे लिंक ऐड करना है तो वो भी आप यहाँ से इस लिंक वाले ऑप्शन में यहाँ पे आप आपके लिंक ऐड कर सकते हो। जैसे आपको अगर आपको इस सेक्शन को अगर यहाँ पे हटाना है यहाँ से, तो आपको यहाँ पे जो एक्स वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है इसको आपको डिलीट करना होगा। तो ये कंटेनर है, ये जो सेक्शन है हमारा वो डिलीट हो जाएगा। ओके, ये हट चुका है मुझे। ओके, ये मैं रहने देता हूँ बेस्ट सेलिंग। अगर मुझे इसको एडिट करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं एडिट करने के लिए। तो आप यहाँ से इसको ईजी जो है टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो। आपको जो भी टेक्स्ट चाहिए वो आप यहाँ से रख सकते हो। जैसे मुझे अगर इस ब्लॉक को हटाना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। मुझे इस वाले ऑप्शन को भी हटाना है तो ये हट चुका है, तो मैं इसको अपडेट कर देता हूँ।
अपडेट करने के बाद मैं आपको एक बार फिर से रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं अभी हमारे वेबसाइट पे इतना ही कंटेंट बचा है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप नेविगेशन को कैसे सेटअप कर सकते हो। तो नेविगेशन को एडिट करने के लिए आपको यहाँ पे अपीयरेंस वाले ऑप्शन में मेनूज़ में जाना है। तो फर्स्ट आपको यहाँ पे मेनू को सिलेक्ट करना होगा। तो हमारा जो हेडर वाला मेनू है उसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं, मेन मेनू इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। तो हमारा जो मेन नेविगेशन है वो यहाँ पे आ चुका है, आप देख सकते हो, होम, शॉप, ब्लॉग, कॉन्टैक्ट। तो अगर आपको यहाँ से किसी मेनू को अगर हटाना है तो वो भी आप यहाँ से हटा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मुझे इस कॉन्टैक्ट वाले बटन को, ऑप्शन को, मेनू को डिलीट करना है तो यहाँ से मैं रिमूव पे क्लिक करूँगा तो ये रिमूव हो चुका है। अगर मुझे इसको हटाना है तो यहाँ से मैं इसको रिमूव कर दूँगा तो ये रिमूव हो चुका है। तो इस तरह से आप मल्टीपल मेनूज़ को यहाँ से मैनेज कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस आ रहे हैं उन सबको मैं यहाँ से वन बाय कर वन बाय वन हटा देता हूँ। बल्क सिलेक्ट में ऐसे ऑप्शन नहीं आएगा, ओके ठीक है। यहाँ से मैं बल्क वाला ऑप्शन से इसको हटा देता हूँ। शॉप वाले, इस शॉप वाले को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। रिमूव करने के बाद आपको इस मेनू को सेव करना है। तो ये आ चुका है। अगर मैं आपको अभी रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ होम पेज, तो यहाँ पे ओनली आपको एक ही ऑप्शन मिलेगा होम का। ये आप देख सकते हो यहाँ पे एक, एक ही आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है होम का। और होम में भी आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आ रहे हैं, तो हमको इसकी ज़रूरत नहीं है। ओनली हम यहाँ पे होम का ही ऑप्शन दिखाने वाले हैं। इसको ड्रॉप डाउन को हम हटाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं इसको भी हटाने वाला हूँ, इसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं है होम की। हम इसको फ्रेश क्रिएट करने वाले हैं। ओके, अभी हमारे नेविगेशन पे कोई भी मेनू नहीं है, तो हम इसको मैन्युअली क्रिएट करने वाले हैं। जैसे अगर मुझे यहाँ पे होम वाला बट ऑप्शन ऐड करना है, मेनू ऐड करना है, तो यहाँ पे मैं जाऊँगा, यहाँ पे तो कस्टम मेनू ऐड करने के लिए फर्स्ट आपको यहाँ पे कस्टम लिंक्स में जाना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे यूआरएल को ऐड करना है। जैसे मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे होम का मेनू ऐड हो तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ होम। तो आप यहाँ पे जो भी टेक्स्ट ऐड करोगे सेम उसका मेनू यहाँ पे बन जाएगा इस नेविगेशन पे। और इस होम को आपको लिंक देना होगा तो लिंक में आप आपका वेबसाइट का लिंक ऐड कर सकते हो, आपका जो डोमेन है उसका मेन पेज का लिंक ऐड कर सकते हो। तो अभी हम लोकल होस्ट पे कर रहे हैं तो मैं यहाँ पे इस वाले लोकल होस्ट की यूआरएल को यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ। ओके, नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऐड टू मेनू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आ चुका है, इसको आपको सेव करना है। मैं आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ इसको। तो यहाँ पे होम आ चुका है। पहले यहाँ पे ड्रॉप डाउन आ रहा था, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ओनली होम का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो सेम हमारा पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा, क्योंकि हमने इस होम वाले मेनू में ये वाला लिंक सेट किया है होम पेज का। आप यहाँ पे जब आप लाइव करोगे तो आपको फिर से इसको एडिट करके आपका जो डोमेन होगा उसका लिंक आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, यहाँ पे ड्रॉप डाउन का ऑप्शन ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से जाऊँगा कस्टम लिंक में, यहाँ पे मैं हैश ऐड करूँगा और यहाँ पे मैं कैटेगरी ऐड कर देता हूँ, ऐड टू मेनू। तो यहाँ पे ऐड आ चुका है, इसको मैं सेव कर देता हूँ। मैं आपको इसको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आ चुका है। अभी आपको इसमें सब कैटेगरी को ऐड करना होगा। तो सब कैटेगरी ऐड करने के लिए फर्स्ट हम क्या करेंगे, पेजेस को क्रिएट करेंगे। तो पेजेस क्रिएट करने के लिए यहाँ पे पेजेस वाले ऑप्शन में ऐड न्यू पेजेस पे आना है। इस पे मैं राइट क्लिक करके इसको न्यू टैब में ओपन कर देता हूँ। अब जो पेजेस आप यहाँ पे क्रिएट करोगे वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे, फिर उस पेजेस को हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक पीएचपी नाम से पेज बना देता हूँ, पीएचपी, इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ। तो पीएचपी पेज हमारा ऐड हो चुका है। मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। फिर से मैं यहाँ पे पेजेस पे ऐड न्यू पेज पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे हम एक और पेज बनाएंगे जिसका हम नेम रखते हैं जावा, और इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ यहाँ से।
ओके, तो यह पेज हमारा ऐड हो चुका है, मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अभी अगर आप इसको रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे ये पेज नहीं आएगा, क्योंकि आपको मेन्यू पेज पेज को ऐड करना होगा इस कैटेगरी में। तो उसके लिए इस पेज को मैं, यानी कि ये जो हमारा मेनू वाला पेज है, इसको मैं रिलोड कर देता हूँ। अगर आपको रिलोड नहीं करना तो अपीयरेंस में मेनूज में जाओगे तो ये फिर से आपको इसको रिलोड करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे जावा और पीएचपी हमने जो पेजेस क्रिएट किए थे वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। मैं इसको यहाँ पे ऐड टू मेनू कर देता हूँ। ओके, अगर आप इसको ऐसे ही सेव करोगे तो ये इस कैटेगरी के अंदर नहीं आएंगे, ये उसके बाहर चले जाएंगे। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ यहाँ पे अभी, तो आप देख सकते हैं यहाँ इस तरह से आ चुके हैं। लेकिन मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे इस कैटेगरी के ऑप्शन में ये दो मेनू चाहिए, ये दो पेजेस थे वो आने चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और इसको थोड़ा आगे यहाँ पे मूव कर दूँगा यहाँ से, तो ये इस कैटेगरी के सब कैटेगरी बन जाएगी। तो इसको मैं सेव कर देता हूँ। अगर आप लोकल होस्ट पे काम करते हो तो आपका ये जो काम है वो फास्ट हो जाता है, क्योंकि होस्टिंग में क्या रहता है कि जैसे अगर आपका होस्टिंग स्लो है तो आपको पेजेस सेव में अपलोड में टाइम लग सकता है। तो इसलिए हम लोकल होस्ट पे ही ज़्यादातर काम करते हैं और जब फाइनल हो जाएगा तब इसको हम लाइव करेंगे। तो यहाँ पे आ चुके हैं, तो मैं इसको रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कैटेगरीज में जावा और पीएचपी आ चुके हैं।